आगर वात करिये तो सुनीता यादवने मरी 50 लखनी ओफर औने जानती मारी नाखवानी धम की जो मीडिया में आया जो लोगों को पता चला वो 10 पसन अभी 90 पसन मेरे पास सारा पड़ा है डर डर तो मुझे किसी के बाप कही नहीं है हम नाथी चाली रहेला सुनीता यादवना किस्सामा आवियो एक मुट्टो वरांग जानो सुनीता ने केवी दमकी अफ़ामों आवि आरोग्य मंत्री किसोर कानाणी ना पुत्र अने कॉंस्टेबल सुनीता यादव वच्चे थाईली चिपा जोडी नो ओडियो वीडियो वाइरल थता मुद्धो राष्ट्रियस तरे गरमायो अतो आ केसमा क्यारे इन माफिन नहीं मां गोतेवी पन सुनीता याई कव्यो अतो आरोग्य मंत्री कानाणी ना पुत्र अप्रकास साथेनी माथा कोटने लै सुशल मिडिया मा वाद विवाद मा सपडाईली लेडीच एलार सुनीता यादवे रविवारे सांजे पोलिस हेड क्वाटर मा हंगामो मचावे अतो बाद मा सुनीता ये ट्वीट करीने पोलिस नेने ताने गुलाम अने ब्रष्ट गणावी निदी हाती कोरोना माहामारे ने लैने गुजरात सरकार कड़क नियमों बनावी रही छे तो बीजी बाजू लोको नियमनों बंग करी रहा छे जेजी पोलिस में जनता वच्चे क्यांक ने क्यांक गर्सन जोवा मरी रही छे एवीचे एक गटना जे सुश्यल मीडिया मा दूम मचावी रही छे जे आरोग्य मंतरी कुमार कानाणी ना पूतरो प्रकाश कानाणी अने एलार सुनिता यादवनी कोंट्रोवर्शी मा अत्यारे लोकोनों ध्यान दूरी रही छे सुनिता यादव है गई काले सांजे पोताना फेस्बुक पर लाइव वीडियो करी अगटना विछे थोड़ी गणी माहिती आपी हाती अने एक अत्यांत कंभीर वाद बाहर पाड़ी हाती सुनिता नो कयो उचेगे गटना समय जो मारा साथी दार साथे ना होत तो बीजो निर्भया कान तेमने जोवा मरत आरोग्य मंत्री साथे विवाद मा रहेली सुनिता यादवनी मीडिया खास स्वात चीत करी हाती मने जानती मारी नाकवाने धमग्यो मरी रही अने आ मामलो रफा दफा करवा माटे 25 लाख रूकडा रूप्या ने ओफर मरी छे वदुमा सुनिता यादव पन खानगी कारमा पोलिस नी प्लेट लगावी फडती होई ते नियम तोर्ती होई सवार पुछता तेने जवाब बापानू टार्य हातु अरसल खंदेडिया जेडेश टीवी सूरत जो मीडिया में आया है जो लोगों को पता चला वो 10 पसन अभी 90 पसन मेरे पास सारा पड़ा है डर डर तो मुझे किसी के बाप का ही नहीं है डर मुझे सिर्वीस बात के जब तक सच्चा ही बाहर ना आ जाए उससे पहले ना मर जाओ मेरा कोई रादा नहीं था बाहर डालने का फैमस होने का कोई नहीं था अभी जब तक मेरी औफिशली कारवाई पूरी नहीं होती तब तक मैं कुछ नहीं कह सकती देखिए इस वक्त मेरी तब्बे बहुत अच्छी नहीं है मेरा अभी स्टेटमेंट चल रहा है वो स्टेटमेंट को छोड़के मैं बाहर आई हूँ मुझे अभी होस्पिडल जाना है अपनी तब्बे ठीक नहीं उसकी वज़े से अभी मैं डॉक्टर को दिखा किया हूँ कल रात को भी ठीक नहीं थी मैं थोड़ा सा अच्छा रह सक कि अभी तोड़ी दवा लेके आई थी अभी मुझे लिटरल ही दिखाना है ठीक से मेरी टबेट ठीक हो जाए उसके बाद मुझे स्टेटमेंट देना क्यूंकि स्टेटमेंन अभी मेरे ठीक होने की वज़े से रोका गया है अभी मैं घट जाँए मैंने खाना भी निये खा जब तक मैरी officially कारवाई जो है वो पूरी नहीं हो जाती तब तक मैं आपको कोई अभी नहीं सकती है तब तक कुछ नहीं कह सकती मुझे आपको बहुत कुछ किएना है जो मेडिया तो लोगों सार्य कि भी व कितनी प्रेशर है कितनी जवाफदारी है मैं डिसिपलीन दिपार्टमेंट में हूँ तो मुझे उसका जो डिसिपलीन है वो बनाया रखना है जब तक मैं हूँ तब तक जब मैं रिजाइनिंग लेटर दे दूँगी मेरा मंझूर हो जाएका उसके छो पूछेंगे रिजयन देने वाले रिजयन में असली पुछ को नहीं में मैं से मैं कैस क्या हो सकता था आ जब दब tipsy लग तो हिरक हैering मुझे मेरे सात हैै सची में एक तो मुझे दो नही है यह पोले साथ मेरे साथ हंडेड़ परसें साथ में मुझे इस वक्त प्रोटेक्शन दीया जा रहा है मेरे गहर पे इस वक्त डॉलता की आ जो है । और कल रात को लाईब आने का रिजन उसरीफ यही था, क्योंकि प्रॉब्लम के थी वाहाँ पे वाहाँ पर्सो में सिपई कचेरी गई थी मुझे रजाइंज लेटर देने के लिए पर मुझे लेटर देनेको नहीं मिला क्योंकि अमेश्था साब हाजिर नहीं था ठीक है तो वहां से जब मैं बहार निकली तो बहार निकलते हैं मीडिया वालों ने मुझे वो कैसे मतलब कोई आतंग वादी आया है उसको जपते में लेना है वैसे मेरी कार को पूरे कमिनों जपत ले लिया तो मैंने उन लोगों को सब लोग मुझे आला गलक फोन करके बोल रहे हैं मुझे दो मुझे दो मُझे दो पर गरी खाह göra मेरी जाजत के विना सूट तो मुझी ए ठीक नहीं लगा तो मैरे साइड मेरें एक और हैं про क्रावाpose simple खार में फुं अभ Indigenous guerre व हम जी सवाल नहीं अंजी और तो तुम्हें झेल इंतिर्वाश्विकार cunning रेक तो पने इंसी तरह से लेते noises हुआ है तो किसी इसीप्ली नहीं डेख रही है मास्क नहीं पहना था 50 पैसनिoral व 함께 उखेशंग नाम की और मास्क वेिवेप गोंद तो अच्छे वीडियो में हाउच जोड कै तो आती से हवत हों चाल है और एंट हुए भड़जी पहनो आप अगर इस तर से करोंगे तो मुझे अभी आपकी जरौत है मैं आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हूं लेकिन उस भीड में कुछ लोग साइद मेरे अपक्स वाले थे अपक्स इन दर सेंस मेरे विरोदी जो लोग थे वो लोग थे तो उनका कहना था कि मुझे तुम लोग की जरौत नहीं है हुआ यह पूछा किने सब लोग अलग लग कॉल करके पूछ रहे हमें वीडियो आप मुझे इन्फोर्मेशन दो मुझे इन्फोर्मेशन दो तो मैंने आपको यह बोला भी आप लोग अपना एंग्रूप बना लो और उस ग्रूप में उस ग्रूप में सबको एक साथ मैसेज दे देती हूं तो उननका कि नहीं सबको एक साथ दे दो एक सिकना एक सिकना बंद करी तो जो उस टाम की घटना करम थी वहां पर मेडिया वालों को मेरे हाज ओर की रिक्वेस्ट करने के बावजूत भी वो लोग मेरी बात मानने के इंट्रव्य लते हैं वह जब नहीं बोलते हैं तु अपने को क्या समस्ति कह रहे हैंler有क्यों को में यह पने मसाला धिया कुछ लोग है जो मंतरी साँ के साही उनका साथ देंगे अगर उसका समय खराब चल रहा है फहाइ 가서 आप आपको किया, आपने प्पब्लिक सिटिटी स्टंड की ल inner गाटी तबसे ऊपर जा रो मेरे लाने 5 किसले सेुजा रहें कि मेरा बेटे का वीडियो आते ही मतलब एंट्रिस से वीडियो बनाए होता रहता है यह वो कुछ नहीं है तो वह जो गलत हो रहा था उसका मेरे पास कोई प्रूव नहीं था ठीक है कोई एविडेंस के लिए दूसरे दिन यह सब करना पड़ा मांगट चोक पे मुझे पहले जानगुश के किया जो वीडियो बनाने थे जानगुश के बनाया सब के आपनी एरिया में जो पब्लिक है वो इस तरह का कानून नहीं मान रही है और इस तरह के बहाने बना रही है ताकि आगे से आगे से सब कुछ मतलब जो अपना को करना ठीक है हमारी दूटी यह वो कोरोना की लिए है तो मैं चीज यह है कि अमिता बचन जी साब को हो सकते उन अच्छी फैसलिटी में रह रहे है जब उनको हो सकता तो आप और में तो कॉमन पसनिटिक है तो मैं चीज यह है कि भई उसकी वज़े से में कर रही है आपको क्या लगता है आप यह चर्चा के विसे क्यों बनी क्योंकि मंत्री के बेटा था इसलिए बनी सिर्फ और उसकी अगर कोई सामाने वेक्ती हो ता उसको में रोकती और उसको टॉकती और उसको यह अगर यह समय ने कहा होता तो यह पब्लिक सिटी कुछ ना होती यह फिर लोग उसका रिस्पॉंस नहीं देते कुछ नहीं होता मैं चीज यह है कि वह स्वास्ते मंत्री सर है जब उनकी कि मेरा जो बैठा हो अपने सफुर मिलने के लिए और वीडियो में प्रूव हो रहा है कि वह अपने दोस्तों को चुड़ाया रहा है तो आप लोग देखिए कि मंत्री साब जो है वह कैसे अपने स्टैट्मेंट बदल रहे हैं उनका बैटा है वो कैसे स्टैट्मेंट बद मुझे प्लीज आप मुझे कॉपरेट कीजिए मेरी तबेद सही नहीं है में दोपेर बाद वापस पांच बजी अपने स्टेटमेंट दे लेने के लिए यहां पर आ रही हूं पर स्टेटमेंट दे दू थोड़ा मुझे रेश्ट चाहिए मेंटल मुझे बहुत प्रेशर है बनो या समा सेवाग बनो नहीं ऐसा कुछ नहीं आप महेश सवाणी का अगर आपने सुना हो उनका वक्तव यह जब वो शादी में दे रहे होते हैं तो उसमें वो यह कहते हैं कि भई सेवा करने के लिए पैसे वाला होना जरूरी नहीं है सेवा करने के लिए युनिफॉर् कैसे की जा सकती है मेरा यह जो रिजायनिंग देने का आरण है वो यह है कि मैरे पात्स पावर में चीज पार चानला खाना चा्नला थे भर्यां रिजाइन देने के बाद मैं घर पे बैठूँगी और तैयारी करूँगी और IPS की एक्जाम क्लियर करूँगी जो मेरा पहले से भी गोल था कि मुझे सुपीरिट ऑफिसरी बनना था बाई किसी कारण से मैं यहां पे पहुंच गई जो भी है मैं अब भी नहीं बता सकती पर मै एलर तरीके से ड्यूटी करूँगी तो रिजाइनिंग देने के बाद मैं तयारी करूँगी इस चीज़ की IPS ओफिसर की एक्जाम क्लियर करने की कोसिस करूँगी अगर हुई तो ठीक है नहीं हुई तो जहां पे भी हूँ अगर मुझे इंसाफ मिलता तो मैं जहां पे भी ह है जॉइन करके छोबों की सेवा करना चाहूँमें अखिरी समाल सूरत प्लिस साथ का किना मदद सैघ्य मरे साथ मेंगी पूरी घृत मेरे साथ मैं सब्रूपर्राइट फील सिपर्ट कर रहेए वहं हंड़ी को हई मेरी लगाई की सबलें ऑल मुझे सॉफ्टाल को बतारहे सब्सक्राइब कर दो साल और माथा पच्छी करती तब जाके मैं कॉंस्टेबल बन पाते इस पुलिस के भी पढ़ता लगा पुलिस की बढ़ता लगा आप जैसे बताया आपने खुदिने वीडियो बनवाए तो यह आपने स्टेंट करवाया तो इससे पुलिस की चबी नहीं खराब नहीं से ब्लोग मुझे तू करके गुला रहें तो उन्होंने आपकी क्या चबी खराब नहीं इसमें सब लोगों को मैंने बीट नहीं दिया तो उन्हों मुझे गालियां दे रहे हैं जो Shingham बनाए था उसके जगे मुझे यह बोल रह मुझे इस तरह से कर रहे हैं पर national वालों को support और रसे national ना करें तो भी कोई बात नहीं जब्स रात को 11-11 पर यह अकली हो यह दिन है समाज मेरा अहीर समाज समाज का मैं किसी का पक्स निले रही हूं सारे समाज मेरे साथ में है समाज साथ में की जनता है तो पुलीस वाले है जनता है तो रिपोर्टर और ये मीडिया वाले जनता है तो राजनेता है ंग। पुलीस तो आगे की जो भी डिस्केशन है मुझे नेक्स टाइम में आप रखिये, मैं आपको पूरे आपके जो भी सवाल होंगे, सारो का मैं जवाब देने के लिए तहीं, आरोपर मुझे कुछ टाइम दीजे, मुझे भी रेश्ट की ज़र हो, तो मुझे नींद नहीं आ रही है, किस तरह का डर है आपके लाग में क्या हो सक डर, डर तो मुझे किसी के बापका ही नहीं है, बस डर, तो इस बात कंए कि मैं मनने से भी डर告诉 भी नहीं डरती हूं, म tua जाय Uni सक दो घरर हो, उना आ पहुछ पहूंच पहू, उसका पंज YOUR नुच्थाइ को है, जब तक सच्चा ही ह।